क्या है आज की बात? मेरी बात, आपकी बात, हर किसी की बात। देश, दुनिया, गांव, देहात, सत्ता, समाज, संस्कृति, मीडिया और सियासत, सबकी बात। न्यूज़ क्लिक का वीकली शो आज की बात मेरे साथ। दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं Urmilesh. Telangana का मतदान कल है और Telangana में जो कयास लगाए जा रहे हैं, जिसकी पहले कल्पना नहीं की जा सकती थी कि Congress ऑल ऑफ सडन इतनी तेज़ी से आगे बढ़ी है पिछले सात आठ महीने में कि आज उसका मुकाबला brs के साथ इतना कड़ा, इतना दिलचस्प और इतना कांटे का है कि कोई नहीं कह सकता कि brs टिकेगी या नहीं टिकेगी, Congress जीतेगी तो कितने मार्जिन से जीतेगी या अधर में लटक जाएगी, किसी की भी, किसी का भी बहुमत नहीं आएगा या अगर किसी का आएगा तो प्रचंड बहुमत आएगा। इस तरह के तमाम कयास Telangana में लगाए जा रहे हैं। लेकिन एक बड़ी बात है, बड़ी बात यह है दोस्तों कि कुछ ही महीने पहले तक ये सभी लोग कहते थे Telangana में, आमतौर पे जो KCR के विरोधी हैं या KCR के समर्थक हैं, वो सभी कहते थे कि KCR का कोई विकल्प नहीं है। जिस तरह हाल तक मोदी जी के बारे में कहा जाने लगा था कि मोदी जी का कोई विकल्प नहीं है, अभी भी बहुत सारे लोग समझते हैं कि मोदी जी का कोई विकल्प नहीं है, लेकिन इंडिया ब्लॉक के बनने के बाद, इंडिया अलायंस के बनने के बाद एक बात तो सामने आ ही गई है कि नेता बहुत हैं, दल भी बहुत हैं, विचार भी बहुत हैं और मोदी जी के सामने नई-नई जो हस्तियां हैं, नई-नई शख्सियतें हैं, वो भी सामने उभर कर आ रही हैं और राज्यों में भी, राज्यों से भी नेतृत्व ऐसा निकल कर आ रहा है जो ये, ये, ये लगता है कि वो केंद्रीय नेतृत्व में भी कन्वर्ट हो सकता है, यानी सेंट्रल लीडरशिप भी संभालने के लायक है। अब आप देखिए, एम के स्टालिन, नवीन नीतीश कुमार, I mean Siddaramaiah, अनेक नेता ऐसे हैं जो कि केंद्रीय नेतृत्व को भी संभालने के की दक्षता रखते हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे Congress के आज राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, जबकि वो एक ज़माने में Congress के कर्नाटक के बड़े नेता हुआ करते थे। तो कुल मिलाकर आज स्थितियां बिल्कुल डिफरेंट हो गई हैं। राजनीति में कब कैसे इक्वेशन बदलते हैं कोई नहीं जानता। Telangana में वैसे ही इक्वेशन बदला है और सचमुच brs चीफ और KCR मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव सचमुच संकट में हैं। ये संकट आज की तारीख में नहीं बताया जा सकता है कि कितना बड़ा है, कितना कम है, क्योंकि कल exit poll सामने आ जाएगा और एग्जिट पोल पर हम भरोसा न भी करें तो तीन तारीख तो बहुत दूर अब नहीं है। इसलिए हम ये कयास नहीं लगाएंगे एक जर्नलिस्ट के तौर पे कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, लेकिन हम दोस्तों आपको ये ज़रूर बता सकते हैं कि KCR के पीछे अनेक ऐसी शक्तियाँ हैं जो सीधे दिखाई तो नहीं दे रही हैं, लेकिन सचमुच KCR को आज इस संकट में वो जीतते हुए देखना चाहती हैं। और ऐसे, ऐसी शक्तियाँ अपने आप में आश्चर्यजनक है कि जो जगन मोहन रेड्डी हैं आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री, एक ज़माने में जो कांग्रेस पार्टी के बड़े नेता राजशेखर रेड्डी उनके बेटे हैं। राज राजशेखर रेड्डी के एक दुर्घटना में दिवंगत होने के बाद स्थितियाँ ऐसी बनी कि उनको कांग्रेस से अलग होना पड़ा जगन मोहन रेड्डी को, और फिर आ, वो कांग्रेस के बिल्कुल कट्टर आलोचक या बल्कि शत्रु, राजनीतिक शत्रु के रूप में बदल गए। और आज स्थिति यह है कि वो अगर देखा जाए, उनके तमाम लोग कहते हैं, ओपनली कोई कहे ना कहे, लेकिन ये सच है कि वो KCR को जीतते हुए देखना चाहते हैं, क्योंकि उनको ये लगता है कि अगर कांग्रेस Telangana में जीत कर आ जाती है तो उनके लिए संकट पैदा हो सकता है या आंध्र प्रदेश में भी कांग्रेस की बढ़त बढ़ सकती है। अब आप Telangana में जो कांग्रेस आज बढ़ी है, अब उसका एक ये भी तो कारण जोड़ा जा रहा है, कई कारणों में एक कारण ये भी माना जा रहा है कि कर्नाटक में कांग्रेस जिस तरह से जीती है उसका असर पड़ोसी राज्य Telangana पर भी पड़ा है। तो ठीक वैसे ही अगर कल्पना कीजिए कि Telangana में कांग्रेस जीत जाती है तो उसका प्रभाव आंध्र प्रदेश पर पड़ना लाजमी है। तो पहले से ही तैयारी है और जगन मोहन रेड्डी अंदर से अगर देखा जाए तो पुख्ता समर्थन दे रहे हैं के चंद्रशेखर राव को। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी Telangana के चुनावी जंग में इतना पीछे छूट गई है कि अब तो ये भी कई लोग कहते हैं, खासकर जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बहुत सारे ज़मीनी स्तर के प्रचारक हैं, जिनसे कई पत्रकारों ने बात की जो वहाँ पर घूम रहे हैं, खासकर तेलुगु अखबारों के, तेलुगु वेबसाइटों के भी, उनमें से कुछ एक से मेरी बातचीत भी हुई है और वो ये कहते हैं कि हो सकता है कि Telangana में काम करने वाले जो लोग हैं, खासकर संघ परिवार के विभिन्न संगठनों के, उनमें एक स्ट्रेटेजिक एक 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 समझदारी बन सकती है कि भाई अगर bjp के उम्मीदवार हर चुनाव क्षेत्र में बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, जहां bjp जीत रही है वहां संघ परिवार के सभी लोगों का वोट या उनके समर्थकों का वोट तो निश्चित रूप से bjp कैंडिडेट को मिलेगा, लेकिन जहां bjp तीसरे चौथे नंबर की लड़ाई लड़ रही है वहां पर बहुत संभव है कि कांग्रेस को हराने के लिए संघ परिवार के वे सदस्य और उनके समर्थक KCR की तरफ झुक जाएं। तो एक KCR को एक टैक्टिकल सपोर्ट देने की बात भी सामने आ रही है। और दोस्तों आ, हम अगर देखें Telangana की लड़ाई को तो उसमें हाँ आ, हम ये आ, समझ सकते हैं कि कैसे rahul gandhi की पदयात्रा ने बड़ा रोल अदा किया। इसके अलावा जो रेवंत रेड्डी हैं वहाँ के प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष, उनका डायनेमिज्म, उनका उनकी मेहनत वो काम आई। माणिक राव जो ठाकरे है, जो प्रभारी इंचार्ज है ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी का, उनका कोऑर्डिनेशन ज़बरदस्त काम आया। और इसके अलावा सबसे बड़ी बात जो थी वो कम्मा और रेड्डी दोनों कम्युनिटीज़ ने, जो Telangana में बहुत प्रभावी हैं, भले उनकी आबादी उतनी बड़ी ना हो लेकिन उनका क्लाउट बहुत है, सोशल इकोनॉमिक दोनों, उनका जो एक समर्थन Congress को मिला है इस बार, टीडीपी चुनाव नहीं लड़ रही है, उस कारण से भी वो एक बड़ी ताकत Congress को मिली है। लेकिन दोस्तों एक बात आज ज़रूर कहनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, चुनाव कल है, मतदान कल है, कि जनादेश जिसके भी पक्ष में जाता है, लेकिन अगर सरकार बनाती है, बनाने की स्थिति में Congress आ जाती है तो उसको बड़े बहुमत की ज़रूरत होगी। KCR को बड़े बहुमत की ज़रूरत नहीं होगी। KCR एक सिंपल मेजॉरिटी भी पाएंगे तो सरकार उनकी कंफर्टेबल बन सकती है, बल्कि दो चार सीट कम भी उनको रहेगी तो भी सरकार कंफर्टेबल बना सकते हैं। लेकिन Congress पार्टी अगर बहुत अच्छी मेजॉरिटी से नहीं चुनाव जीतती तो खतरा हमेशा रहेगा, हमेशा खतरा रहेगा। भले ही भारतीय जनता पार्टी वहाँ पर प्रभावी नहीं है कि ऑपरेशन लोटस जैसी कोई बात हो, लेकिन KCR भी कुछ कम नहीं है। इसलिए Congress पार्टी अगर सरकार में आना चाहती है तो निश्चित रूप से उसको बड़े बहुमत की ज़रूरत पड़ेगी KCR के मुकाबले। ठीक उस इसी तरह की स्थितियां दोस्तों हमने Chhattisgarh के बारे में भी हमने सुना है और Madhya Pradesh के बारे में। और जब ये बात हम कह रहे हैं तो ये कोई आ, आ, I mean कपोल कल्पना नहीं है। हमने 2018 में देखा कि कैसे kamal nath की सरकार बन गई और सरकार बनने की ठीक पंद्रह अठारह पंद्रह सोलह महीने बाद 2020 के मार्च या अप्रैल महीने में, संभवतः मार्च महीने में एक भयानक रिवोल्ट हुआ। और रिवोल्ट क्या हुआ, दल बदल था। बहुत ही अजीब हादसा था कि उसमें ज्योतिरादित्य सिंधिया जैसा बड़ा नेता Congress का, जो rahul gandhi और प्रियंका गांधी का बहुत करीबी है, और उनकी अगुवाई में रिवोल्ट हुआ, 22 विधायक चले गए और 22 विधायकों के बल पर फिर से shivraj singh chouhan की सरकार वापस आ गई। तो हैरतअंगेज घटना थी, उसको खूबसूरत नाम दे दिया था लोगों ने, खासकर मीडिया में तो खूब उछला ऑपरेशन लोटस। तो ऑपरेशन लोटस की तैयारी कहीं भी हो सकती है, वो राजस्थान हो सकती है, वो Madhya Pradesh हो सकती है, वो Chhattisgarh हो, हो सकी हो सकती है। और Chhattisgarh में तो चर्चा है कि bhupesh baghel की अगुवाई में अगर Congress को बहुत बड़ा बहुमत नहीं मिलता है, बहुत बड़ा का मतलब बावन पचपन सीट से कम अगर आती है सीटें, तो मुश्किलात मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। तो उनको बड़ा बड़ा बहुमत प्राप्त करना होगा अगर सरकार को कंफर्टेबल ढंग से वो चलाना चाहते हैं। तो अब देखना यह है कि ऑपरेशन लोटस के खतरे या उसकी चुनौतियों के बीच Telangana से लेकर के और Chhattisgarh की लड़ाई क्या रूप लेती है, क्या निकलता है ईवीएम मशीनों से, और जनता किस तरह की सरकार इस चुनाव इस इस बार के विधानसभा चुनाव में किस तरह की सरकार पसंद कर रही है, ये सब कुछ चीज़ें बाहर आ जाएंगी बिल्कुल साफ साफ। exit poll का आप भरोसा करें ना करें, अब तो बहुत कम दिन है जब मतगणना होगी और तीन तारीख को जनादेश सामने आ जाएगा। तो आज इतना ही दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।